दुनिया में वैज्ञानिक कई चौंकाने वाले आविष्कार या शोध करते रहते हैं। अब nasa के वैज्ञानिकों ने एक समानांतर ब्रह्मांड के होने के सबूतों का पता लगाया है, जहां के भौतिकी नियम यहां से एकदम उल्टे हैं, यानी वहां पर समय आगे चलने की बजाय पीछे चलता है। nasa के वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिका में किए जा रहे प्रयोग में अंटार्कटिका के ऊपर जाने के लिए रेडियो डिटेक्टर लगे एक बड़े गुब्बारे का इस्तेमाल किया था। nasa के इस रेडियो डिटेक्टर का नाम Antarctica impulsive transient antenna Anita है। वैज्ञानिकों का मानना है कि अंटार्कटिका पर किरणों का व्यवधान कम से कम होगा। इसके अलावा यहाँ वायु प्रदूषण और न ही किसी ध्वनि प्रदूषण की संभावना थी। शोध में वैज्ञानिकों को क्या पता चला? शोध में वैज्ञानिकों ने पाया कि हाई एनर्जी के कण लगातार हवा के जरिए अंतरिक्ष से धरती पर आते हैं। हाई एनर्जी कणों को केवल अंतरिक्ष से नीचे आने का पता लगाया जा सकता है, लेकिन वैज्ञानिकों की टीम ने उन भारी कणों का पता लगाया जो पृथ्वी के ऊपर से आते हैं, जिसका अर्थ ये है कि ये कण वास्तव में धरती के एक समानांतर ब्रह्मांड होने का प्रमाण देते हैं, जहां पर समय उल्टा चलता है। हालांकि वैज्ञानिकों की परिकल्पना पर सभी लोग सहमत नहीं हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि तेरह पॉइंट आठ बिलियन साल पहले बिग बैंग के वक्त दो ब्रह्मांड बने थे, एक वो जहां हम रहते हैं और दूसरा जो समय के साथ पीछे चल रहा है।
अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज के लिए।